आश्यूप पाटी के द्वारा पूरे प्रदेश में संगठन, बिस्तार, पुनरगठन और गठन को लेकर करते हैं इवाओं के अंदर में नई जोष और उत्सा को भरने के लिए पहले फिज में हम लोगोंने मूलसंणठन का प्रखंड जीला अब अब हम लुग परवंडल संवेलनकर रहे हैं परदेश अस्तरिय समेलन, जिलास्तरिय समेलन और परखंड अस्तरिय समेलन करने का डियेट निर्धारी थे। इसी करम में 16 तारिक को पूरे परदेश में महलाओं का समेलन आयोजी थे। 15 तारिक को 15 अक्टूबर को अखिल ज्यार्खन अधिवक्ता संग का परदेश अस्तरिय समेलन राची में आहू थे रिता शिरी बेंकेट हॉल बूटी बर्यातू इसके साथी साथ कुल्हान परबंडल का चांडिल में पूरे कुल्हान परबंडल के पंचायत अस्तरिय और सपतग्रहन समारू है पाटी पूरिस्त राज्य के जोलंत मुद्धों को लेकर कार्श करताओं को परशीचित और ससक्त करने के दिशा में काम करनी है साथी था संगठन का विस्तार और इस वर्ष क्योंकि महादीवेशन होना है अब महादीवेशन में हम लोग एक लाग पदेन पदाधिकारी सिर्कत करेंगे उसकी त्यारी में हम लगे हुए हैं और उसी करम में सभी संगठन का विश्तार और पुनरगठन किया जाए हैं अभी राज में राज सरकार के द्वारा अपने परचार परसार के लिए कहें आपकी सरकार आपके द्वार कार्शकरम चल रहा है लगिन इससे पहले दिए प्रेज में चला था जब तक निचले अस्तर के यूनिट्स को जहां भरस्ट अचार है जहां सुबिदा सुल्ख के बगएर काम नहीं होता है उसको चुष दुरुस्त किये बगयर हमको नहीं लगता है कि एक कार्शकरम है एक तरह से खाना पूर्ती होगा धरातल पे नहीं हो पाएगा इसको गंभिड़ता से लेना चाहिए और रासरकार को सिर्फ खाना पूर्ती नहीं करता है जाना इडी एक स्वतन्त रेजन्सी है और वह एक तरह से अपने कार्शेत्र के अंतरगत फिल्टर करता है और अगर उस तरह के दायरे में जो भी लोग आएं निश्चित्वर प्रमिश्वक सिजाच उस एजन्सी के साथ के साथ करना चाहिए हमने पहले ही कहा कि कानून सब के लिए है यह लोकतांत्रिक देश है आप लोकतंत्र के तहत उसके सभी अस्तंफ को सम्मान करते हैं और किसी को भी जाजत नहीं है कि वो गैरकानू डिढ़क से काम करें अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले